ग्यारा मेहिने वीपी सिंग की सरकार चलती है फिर उसमे से बीजेपी गवर्वर्मेंट वापस कर लेती है वीपी सिंग की सरकार गेड़ जाती है फिर चंसेकर कॉंग्रेस के सपोर्ट से प्राइमिस्टर बनते हैं दो साल के बाद 91 में फिर एलेक्शन होता है और फिर प्रा कि अबरी मज़्य दिमालिशन का और ऐसा कहा जाता है कि पीवी नरसी महराओं ने वाजिफ कदम नहीं उठाए उस दिमालिशन को रोकने के लिए आपने अपने बुक में लिखा है पीवी नरसी महराओं की एक जनलिस से बात भी वी और उन्होंने कहा कि मैंने इसलिए होने दिया कि भारती जंता पार्टी की मंदर की राज़निती हमेशा के लिए खतम हो जाए इसके बारे में थोड़ा एक्सप्रेइन कीजिए आप लेकि ये चार जर्नलिस्ट रहे थे निखिल चक्रवर्टी उसमें थे खबाच जोशी उसमें थे रामबा दुर्णाय उसमें थे ज तो उन्होंने कहा कि दादा जो कहते थे उनको निखिल चक्रवर्टी को मैं राज़निती में बड़ा हुआ हूँ कि मैं चाहता था कि ये मंदेर की राज़निती खतम हो और मैंने ये होने दिया वहाजब कि ये जो राज़निती है मंदेर की वो खतम हो और मैंने होने दिया तो ये उनका मानना था, और मुझे लगता है उनको दिख रहा था, कि ये शायद होगा उनको, ये भी मैंने कहा इसमें, कि खुशाबार ठाकरे और सुर्दर्शन जो हैट करते थे, सुर्दर्शन, RSS को, उन्होंने सोंपाल, जो MP रहे, बीपी सिंह के भी करीब थे, कि हमको मालूम, हमने नर्सिमार आपको बताया था, कि ये होने जा रहा है, आप अर्रेंजमेंट कर लेना, So, the question hangs there, did, I don't think Narsimhaar आप कलuded, with BJP के अमंदिर को गिराएंगे, But was he, but was he complicit, that he knew but didn't do anything, or felt couldn't do anything, and the balance of advantage lay in just being, just being there and allowing things to happen, and he wanted, as he said, a festering sword would go, which had been dogging, which had been affecting Indian politics, and that he had in his mind, which also I quote people, to build a temple there himself. Okay, that was the plan, that was the idea.